अस्सलामुअलैकुम। अपने लेक्चर सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए आज JK CSR का लेक्चर थ्री है और इस लेक्चर के अंडर हमारा जो टॉपिक रहेगा आज का वो रहेगा lien, its retention, its suspension and its termination. यानी कि लीन क्या है, कैसे एक गवर्नमेंट सर्वेंट इसे रिटेन करता है, कैसे लीन एक गवर्नमेंट सर्वेंट की सस्पेंड या टर्मिनेट होती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला जो हमारा इसमें टॉपिक है वो है कि लीन क्या है। What is a lien? Lien एक गवर्नमेंट सर्वेंट का एक राइट है कि वो उस पोस्ट को होल्ड करे सब्सटेंटिवली जिसके अगेंस्ट वो अपॉइंट हुआ हो, चाहे वो पोस्ट परमानेंट हो या टेन्योर पोस्ट हो। तो जो भी पोस्ट के अगेंस्ट वो अपॉइंट हुआ हो उसको सब्सटेंटिवली यानी परमानेंटली होल्ड करने का राइट एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय को है और इस राइट का नाम है लीन। ठीक है, एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय की लीन जो है वो एक परमानेंट पोस्ट पे भी हो सकती है, टेन्योर पोस्ट पे भी हो सकती है सब्सटेंटिवली, लेकिन एक टाइम पे एक से ज्यादा पोस्ट्स पे नहीं हो सकती है, यानी वन टाइम वन पोस्ट। ठीक, लीन जो है वो टेम्परेरी पोस्ट पे भी एक एम्प्लॉय जो है होल्ड कर सकता है, लेकिन under special circumstances with the sanction of government. ठीक, अब लीन कब रिटेन होती है, यानी कि एक गवर्नमेंट सर्वेंट जो है उसकी लीन कब रिटेन होती है एक पोस्ट पे, वो हम देखेंगे। तो एक गवर्नमेंट सर्वेंट अपनी लीन रिटेन करता है एक पोस्ट पे while performing the duties of the post, यानी कि जब वो फिजिकली उस पोस्ट की ड्यूटीज को निभा रहा हो तो ऑब्वियसली उसकी लीन उस पोस्ट पे रहेगी। अगर वो फॉरेन सर्विस पे हो तब भी उसकी लीन जो है उस पोस्ट पे रहेगी जिसके अगेंस्ट वो अपॉइंट हुआ था या जिसके अगेंस्ट वो उस टाइम पे सर्व कर रहा है डिपार्टमेंट में। अगर एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय ऑफिशिएटिंग कैपेसिटी में काम कर रहा है हायर पोस्ट पे या टेम्परेरी पोस्ट पे, तब भी उसकी लीन जो है अपने पोस्ट पे जो है वो बराबर रहेगी। ज्वाइनिंग टाइम के दौरान उसकी लीन अपने पोस्ट पे रहती है अनलेस उसे रिलीव किया जाए। यानी मैं ऐसे आपको बताऊंगी कि अगर एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय किसी पोस्ट पे काम कर रहा है और उसकी ट्रांसफर हुई है दूसरे आ, आ, मतलब पोस्ट पे by virtue of his promotion, तो जब तक ना वो ओल्ड पोस्ट से रिलीव हो जाए तब तक उसकी लीन उसी ओल्ड पोस्ट पे रहती है। अब चाहे प्रमोशन ना हो, डायरेक्टली ट्रांसफर हो, तो जब तक ना वो उस ओल्ड पोस्ट से जिससे उसकी ट्रांसफर हुई रिलीव हो जाए नए पोस्ट के लिए, तब तक उसकी लीन जो है उसी ओल्ड पोस्ट पे रहती है, ठीक है। That means if a government employee is transferred from an, an old post to new post, जब तक ना उस ओल्ड पोस्ट से वो रिलीव हो जाए तब तक उसकी लीन जो है उसी ओल्ड पोस्ट पे रहती है। वंस ही is relieved तो उसकी लीन जो है ऑटोमेटिकली न्यू पोस्ट पे शिफ्ट हो जाती है, चाहे वो प्रमोशन के अंडर हो या ट्रांसफर के अंडर हो, नॉर्मल ट्रांसफर के अंडर। तो लीन जो है वो तब भी रिटेन होती है जब एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय लीव पे हो। अगर एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय अंडर suspension है तो जिस पोस्ट पे वो सस्पेंड हुआ है उस पोस्ट पे उसकी लीव सॉरी लीन तब तक रहती है जब तक ना उसका suspension फाइनलाइज हो जाए। तो that means while under suspension जो लीन है गवर्नमेंट एम्प्लॉय की वो बराबर उसकी रिटेन रहती है उस पोस्ट पे जिस पोस्ट के अगेंस्ट वो काम कर रहा था suspension से पहले। वाइल इन ओपीजी, अगर एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय जो है उसकी प्लेसमेंट हुई है स्टॉप गैप बेसिस पे ऑन हायर पोस्ट, लेकिन वो प्लेसमेंट अभी कंफर्म नहीं हुई, वो भी ओपीजी में है, तो जब तक ना उसकी कंफर्मेशन हो जाएगी ऑन हायर पोस्ट, उसकी लीन बराबर उस लोअर पोस्ट पे रहती है जिस पे वो ओपीजी से पहले काम कर रहा था, यानी कि जिस प्लेसमेंट से पहले जिस पोस्ट पे वो काम कर रहा था उस पोस्ट पे ही रहेगी। That means अगर एक जूनियर असिस्टेंट प्रमोट हो रहा है as senior assistant in OPG in stop gap basis, तो that means अभी उसकी कंफर्मेशन नहीं हुई है बाय डीपीसी, तो उसकी लीन जो है वो सीनियर असिस्टेंट पोस्ट पे ना, ना होके जूनियर असिस्टेंट पोस्ट पे ही रहेगी अनलेस डीपीसी उसको कंफर्म करे एज सीनियर असिस्टेंट, ठीक है। Next question, when lien can be transferred. Lien कब ट्रांसफर होती है? तो एक गवर्नमेंट सर्वेंट की लीन जो है वो किसी दूसरे परमानेंट पोस्ट पे सेम कैडर में आराम से ट्रांसफर हो सकती है, बशर्ते ये कि उस पोस्ट की पे जो है वो सेम हो, यानी कि अगर वो ए पोस्ट पे है और उसकी लीन जो है वो बी पोस्ट पे ट्रांसफर की जा रही है तो ये ए और बी पोस्ट जो है वो सेम कैडर के भी होने चाहिए और इनका पे जो है वो सेम होना चाहिए। ए का जो जितना वो ए पे अपनी सैलरी निकाल रहा था उसका जो पे ए पे था वो बी पे कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। यानी कि एक जूनियर असिस्टेंट की लीन हम एक अटेंडेंट पोस्ट पे शिफ्ट नहीं कर सकते, एक जूनियर असिस्टेंट की लीन एक जूनियर असिस्टेंट पोस्ट पे ही जो है, यानी कि एक ऐसे पोस्ट पे जो इक्वलेंट हो उसके आ, अपने कैडर के, उस पे ही ट्रांसफर होती है, ठीक है।
अब कभी कभार क्या है, हम लीन जो है वो ट्रांसफ़र तो करते ही है सेम पोस्ट पे, लेकिन कभी कभार हायर या लोअर पोस्ट पे भी लीन को जो है ट्रांसफ़र किया जा सकता है। यहाँ मैंने आपको दिखाया है in case of normal normal transfers जो है सेम पोस्ट पे लीन आपकी शिफ्ट होती है। अब इन केस ऑफ प्रमोशन या कभी कभार नॉन अवेलेबिलिटी ऑफ पोस्ट हो तो उस टाइम पे हमें पे को ड्रॉ करने के लिए लीन को जो है शिफ्ट करना पड़ता है हायर पोस्ट के अगेंस्ट। ओब्वियसली अगर प्रमोशन हुई तो हायर पोस्ट के अगेंस्ट लीन को शिफ्ट करना है। और अगर कभी कभार ऐसा हुआ कि ट्रांसफ़र हुई और उस ऑर्गेनाइजेशन में उस आ, पे का कोई पोस्ट नहीं हुआ, उस लेवल का कोई पोस्ट नहीं हुआ या वैसा कोई पोस्ट नहीं हुआ जो इस बंदे की डेजिग्नेशन है, तो उस टाइम पे जो है हम अगेंस्ट हायर पोस्ट उसको जो है पे दे देते हैं, but against higher post only for the drawal of pay. ठीक है, उस टाइम पे हम लीन को शिफ्ट कर सकते हैं against higher post only for the drawal of pay, अगर आपके पास पोस्ट अवेलेबल नहीं हुआ। अदरवाइज इन नॉर्मल प्रमोशन उस टाइम पे तो हायर पोस्ट के अगेंस्ट होता ही होता है। अब लोअर पोस्ट के अगेंस्ट कब आपकी लीन जो है शिफ्ट हो सकती है? In case of punishment, in case of inefficiency और इन केस ऑफ एब्जॉर्प्शन। जैसे हमें पता है कि कोई ऑर्गेनाइजेशन होती है, कोई जो फेडरेशंस होती है, तो उनको जो है वाइंड अप किया जाता है और वहाँ के एम्प्लॉयज़ को किसी और डिपार्टमेंट में जो है एब्जॉर्ब किया जाता है। जैसे हमने अभी देखा वूल बोर्ड को जो है शीप हस्बेंड्री में उन्होंने जो है वो एब्जॉर्ब कर दिया, तो उस टाइम पे जो है अगर वहाँ पे वूल बोर्ड में कोई ऐसा पोस्ट हुआ हायर जिसकी पे ड्रॉ होती है और वैसा कोई पोस्ट जो है शीप हस्बेंड्री में अवेलेबल नहीं हुआ, तो किसी उससे थोड़े से लोअर पोस्ट पे जो है उनका जो पे है वो फिक्स हो जाता है, उसको किसी थोड़े से लोअर पोस्ट पे जो जो है एब्जॉर्ब किया जाता है, तो उस टाइम पे जो है लीन जो है from higher to lower shift हो सकती है। ठीक, यानी कि आपको समझ आया सेम पोस्ट पे कब हो सकती है, हायर पोस्ट पे कब हो सकती है और लोअर पोस्ट पे कब हो सकती है। लोअर पोस्ट पे in case of punishment, in case of inefficiency, in case of absorption और also on the request of government servant. अगर गवर्नमेंट सर्वेंट खुद ही बोले जी मुझे ये हायर पोस्ट नहीं चाहिए, उसके पर्सनल रीजंस हो सकते हैं या वो उस पोस्ट की जॉब प्रोफाइल को कैरी नहीं कर पा रहा हो और वो चाहता है कि उसको जो प्रमोशन मिली है, उसको जो हायर पोस्ट मिला है वो उसे छोड़ के वापस अपने नीचे वाले पोस्ट पे चला जाए, तो उस टाइम पे लीन जो है वो लोअर पोस्ट पे शिफ्ट हो सकती है। नेक्स्ट, लीन कब सस्पेंड हो सकती है एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय की? Lien of a government servant can be suspended from a permanent post अगर वो तीन या तीन साल से ज्यादा तक एब्सेंट रहेगा उस पोस्ट से। क्यों एब्सेंट रहेगा? अगर उसे डिप्यूट किया गया होगा फॉरेन सर्विस पे, उस वजह से एब्सेंट रहने के चांसेस होंगे उसे, अगर वो ऑफिशिएटिंग कैपेसिटी में या सबस्टेटिव सबस्टेंटिव कैपेसिटी में किसी टेन्योर पोस्ट पे अपॉइंट हुआ तो और उस अपॉइंटमेंट की वजह से उसे जो है तीन या तीन साल से ज़्यादा उसी पोस्ट पे रहना पड़ेगा तो तब जो है उसकी लीन को सस्पेंड किया जाता है। यानी जब वो वापस आएगा तो उसकी लीन को ऑटोमेटिकली जो है हम उसे दे देंगे, ठीक है, उसका suspension उसे जो है वापस उठा देंगे। उसके बाद जो है अगर एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय जो है वो ऑफिशिएटिंग अपॉइंटमेंट से उठ करके एक परमानेंट पोस्ट पे आ जाता है आउटसाइड the cadre, उस टाइम पे भी उसकी लीन जो है उस ऑफिशिएटिंग पोस्ट पे जो है सस्पेंड की जाती है, ठीक। अगर एक गवर्नमेंट सर्वेंट जो है वो ऐसे पोस्ट पे काम कर रहा है जिस पे किसी और की लीन थी और उस और वाले बंदे की, यानी कि उस दूसरे बंदे की जिसकी लीन थी, उसकी लीन को फिलहाल सस्पेंड किया गया है उस पोस्ट से। मैं आपको ऐसे बताती हूँ ये वाला पॉइंट कि अगर एक गवर्नमेंट सर्वेंट है वो किसी दूसरे पोस्ट पे जो है उसको डाल दिया गया और जिस पोस्ट के अगेंस्ट वो काम कर रहा हो उस पोस्ट पे उसकी जो है लीन जो है टेम्परेरी सस्पेंड की जा सकती है जब तक ना वो उस दूसरे वाले पोस्ट से उठ के अपने पोस्ट पे काम करने को वापस आ जाए, ठीक है। और यहाँ पे मैं आपको एक बात बता दूँ, अगर एक गवर्नमेंट सर्वेंट जो है उसने पहले कोई पोस्ट जो है वो होल्ड कर रखी थी और वो पोस्ट ऐसी थी जिसपे किसी और की लीन जो है वो सस्पेंडेड थी, तो जब तक वो उस पोस्ट पे रहेगा उसके अपने पोस्ट की लीन जो है वो सस्पेंडेड रहेगी। आई बात आपको समझ? उसके बाद जो है नेक्स्ट हमारा इसमें क्वेश्चन, लीन जो है वो कब टर्मिनेट हो सकती है? तो कब हो सकती है लीन टर्मिनेट? अगर एक गवर्नमेंट सर्वेंट जो है उसे ट्रांसफर किया जाता है outside his cadre to a post, यानी अपने कैडर्स के आउटसाइड एक ऐसे पोस्ट पे जिसपे उसकी कंफर्मेशन भी की जाती है, तो उस टाइम पे पेरेंट डिपार्टमेंट में उसकी लीन टर्मिनेट हो जाती है। ऑब्वियसली अगर आउटसाइड डिपार्टमेंट, आउटसाइड कैडर उसे दूसरे पोस्ट पे डाल दिया गया ट्रांसफर करके और उस पोस्ट पे जो है उसकी कंफर्मेशन भी हो गई, तो ऑटोमेटिकली जो उसका अपना पोस्ट था जिससे वो ट्रांसफर होके गया था उस पे उसकी लीन जो है टर्मिनेट हो जाती है, ठीक है। उसके बाद जब एक गवर्नमेंट सर्वेंट जो है टेन्योर पोस्ट से परमानेंट पोस्ट पे सबस्टेंटिवली आ जाता है ट्रांसफर होके, तो उस टेन्योर पोस्ट पे उसकी लीन जो है वो टर्मिनेट हो जाती है। ऑब्वियसली जब वो टेन्योर पोस्ट को छोड़ करके परमानेंट पोस्ट पे सबस्टेंटिवली आएगा तो टेन्योर पोस्ट पे उसकी लीन जो है वो टर्मिनेट हो जाती है, ठीक।
जब एक गवर्नमेंट सर्वेंट जो है वो अपॉइंट होता है किसी ऑटोनॉमस बॉडी में तो उसे जो है अपने पेरेंट डिपार्टमेंट में रिजाइन देना पड़ता है और उसके साथ ही उसकी Lien जो है वहाँ पे टर्मिनेट हो जाती है। ठीक, at the time of transfer अगर एक गवर्नमेंट सर्वेंट ने जो है ज्वाइन नहीं किया अपना new post within joining time, यानी कि ज्वाइनिंग टाइम के दौरान अगर एक गवर्नमेंट सर्वेंट ने अपनी आ, जो उसकी नई ड्यूटी है, नई प्लेस ऑफ पोस्टिंग है, वो ज्वाइन नहीं की तो उसकी Lien जो है वो टर्मिनेट की जा सकती है एज पर आर्टिकल 106। लेकिन अगर ऐसा लगा गवर्नमेंट को कि जो फॉल्ट था जिसकी वजह से वो within due time, within stipulated time join नहीं कर पाया, वो फॉल्ट बियॉन्ड his control था, तो उस टाइम पे जो है उसकी Lien टर्मिनेट नहीं होती। ये आप आर्टिकल 106 के अंडर JK CSR के अंडर भी देख सकते हैं। ठीक है, अगर एक गवर्नमेंट सर्वेंट जो है वो रिक्रूट होता है किसी और डिपार्टमेंट में थ्रू डायरेक्ट रिक्रूटमेंट और वो वहाँ पे ज्वाइन कर लेता है अपनी अपॉइंटमेंट, तो ऑटोमेटिकली जो उसका पहला डिपार्टमेंट होता है उसमें जो है उसकी Lien टर्मिनेट हो जाती है। अगर एक गवर्नमेंट सर्वेंट ड्यूटीज से एब्सेंट रहता है लॉन्ग कंसिडरेबल टाइम तक अनऑथोराइजेडली और बार बार उसको जब नोटिस निकालते हैं, उसको बार बार मौका देते हैं वापस आने की और वो नहीं आता है, तो ऑटोमेटिकली उसकी सर्विसेज को टर्मिनेट किया जाता है और ऑटोमेटिकली उसकी Lien जो है उस टाइम पे टर्मिनेट हो जाती है। जब एक गवर्नमेंट सर्वेंट रिजाइन करता है गवर्नमेंट सर्विसेज से at the very same time उसकी Lien जो है वो उसी के साथ टर्मिनेट हो जाती है। ठीक है, तो आज का लेक्चर I hope आपको समझ आया होगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट लेक्चर है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। आप प्लीज़ इसके थ्रू जाइएगा because जब भी एग्जाम्स होते हैं हम इस क्वेश्चन को पेपर में पाते हैं, तो I request you all कि अच्छे से इस लेक्चर के थ्रू जाए। एंड प्लीज़ अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे आने वाले वीडियोस को बाकायदा रिसीव करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो आपको हमारी तरफ से फ्री पीडीएफ्स भी मिलेंगी। और साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें ताकि ये कंटेंट बाकी हमारे मिनिस्ट्रियल स्टाफ मेंबर्स तक भी पहुंच जाए और उन्हें भी फ़ायदा मिले। Thank you.